मद्यप्रदेश में मुस्राधार बारिस के आसा आरें जिलों में जारी हुआ भारी बारिस का अलर्ट दोस्वागत है आपका हमारी ट्रीम नियुज शेनल में और मैं हूँ आपका होश दोस्त कुल्दी पांड़ी दुशको आज के वीडियों बात करने जा रहे हैं मद्यप् मत्यप्रदेश में मांसून की सक्रीता जारी है मुस्राधाग ने कल शनिवार को और रहिवार को यलो अलर्ट जारी किया है मुस्राधाग ने तीन संभागों में मुस्रा धार बारिश की संभा होना जाता है मुस्राधाग ने चार से साथ जुलाई तक प्रदेश भर के जा उपरी हवा का चक्रवाद बना हुआ है उसके प्रभाव से प्रदेश के मालवा छेत्र में बरसात हो रही है पूर्वी उत्तर प्रदेश पर भी एक उपरी हवा का चक्रवाद बना हुआ है इस सिस्टम से होकर बिधर्व तक एक ट्रफ बना हुआ है जो पूर्वी साहित आसपास के चैत्रों में शुक्रवार दो पहर जोरदार बारिश हुई तेज बारिश से मुख्याले उन से छे किलोमेटर दूर लखना वाड़ा में बेन गंगार नदी उपान पर आने से छोटी पुल रप्टा डूब गया चिंदवाड़ा में दो इंच धार में डेड नाला डूग गया तो 12 वजे के बाद यातायाज बंद रहा तीन शेट उड़ गए और अन्य जगाओं पर इस प्रकार की पानी बरसरा है इन जलों में भारी बारिश का अलड़ अगर हम बात करें तो कौन कोसी जलों में मुश्मिभाग ने अलट जारी किया है तो मुश्मि गुना अशोग नगर जिले में भाई बारिश होने के आसार है बोपाल सागर गवालेयर चंबल संभाग के जिलों में गय चमक के साथ हल्की पहुचारे पर सकती हैं हम बात करें कहां पर पिछले 24 गंटे में कहां पर कितनी बारिश होई तो छिंद बाड़ा में 47.08 बोपाल ट्रेस सागर में 2.02 खजुराहों में 1.02 होशंगाबाद में 6.04 टीकमगर में 5.00 शिवनी में 11.04 उमरिया में 1.08 मलाचखंड में 12.08 मंडला में 16.00 अधार में 7.02 अधार में 8.00 दतिया में 6.6 अधार दज की गई है